Example 14, determine the height of a mountain. यहाँ पे कह रहा है एक माउंटेन का हाइट बताइए। If the elevation of its top at a unknown distance from a base is 30 degree. जैसे देखिए, सबसे पहले एक माउंटेन ड्रा करिए। सपोज कर लीजिए ये एक माउंटेन है ए बी, और यहाँ पे वो रखा था कि determine the height of mountain if elevation of its top from an unknown distance from the base is 30 degree. करा इसके बेस से, तो बेस ये वाला हो जाएगा, बेस से कोई अननोन डिस्टेंस पे किसी पॉइंट से इसका जो टॉप का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो दे रखा है 30 डिग्री। तो मान लीजिए इसके बेस से कोई पॉइंट यहाँ पे है, एक अननोन पॉइंट है, ठीक है, इस पॉइंट का नाम ले लीजिए सी। और इस पॉइंट सी से इसके हिल, ये माउंटेन का जो टॉप है, इसके टॉप का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो दे रखा है 30 डिग्री, यही बोला था फर्स्ट केस में। इसके बाद देखिए, and at a distance 10 kilometre further of the mountain along the same line, करा इसी लाइन में 10 किलोमीटर दूर माउंटेन से 10 किलोमीटर और दूर, तो इसी लाइन में इधर जाइएगा ना 10 किलोमीटर, मान लीजिए कोई पॉइंट है डी, तो बोला along the same line the angle of elevation is 15 degree, और 10 किलोमीटर दूर इस पॉइंट से उसके टॉप का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो दे रखा है 15 डिग्री, तो ये आ जाएगा 15 डिग्री। और ऐसे भी आपको पता है कि जैसे जैसे यहाँ पे बनेगा 90 डिग्री, 90 से दूर जाएगा तो एंगल का वैल्यू छोटा होते जाएगा। और यहाँ पे हो रहा है use tan fifteen equal to zero point two seven, tan fifteen की जगह ये वाला यूज करना है। और यहाँ आपसे पूछा है माउंटेन का हाइट, तो यहाँ पे देखिए मान लीजिए कि ए बी एक माउंटेन है, ये ए बी एक माउंटेन है, और यहाँ पे बी सी को मान लीजिए एक्स किलोमीटर, ये वाला डिस्टेंस, और ए बी को मान लीजिए एच किलोमीटर। तो यहाँ पे लिखिए let B C equal to X kilometre and A B equal to H kilometre. तो इसके बाद एक बार चलिए इस ट्रायंगल में और एक बार चलिए पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल में। तो पहले ये छोटा वाला में चलिए ए बी सी में, इन ट्रायंगल ए बी सी, तो यहाँ से टेन थर्टी लगाइए, क्योंकि ये वाला साइड आपको एक निकालना है और एक ये निकालना, मतलब निकालना तो ए बी है, ठीक है, और ये वाला साइड दे रखा है, तो ये दोनों साइड के बीच रिलेशन किस में आएगा, टेन में ही आएगा ना। तो यहाँ से टेन लगाइए, तो टेन थर्टी इक्वल टू हो जाएगा A B upon B C. यहाँ से ध्यान दीजिए टेन थर्टी इक्वल टू होगा A B upon B C, और टेन थर्टी का वैल्यू होता है one upon under root three, A B की जगह एच और बी सी की जगह एक्स। तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे हो जाएगा x equal to under root three H. इसको मान लेते हैं इक्वेशन 1। अब ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल में चलिए, इन ट्रायंगल ए बी डी, ठीक है, ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल। तो यहाँ से टेन फिफ्टीन लगाइए तो ये हो जाएगा tan fifteen equal to A B upon B D, ये पूरा बी डी होगा बेस, तो यहाँ पे हो जाएगा A B upon B D. और टेन फिफ्टीन का वैल्यू दे रखा है जीरो पॉइंट टू सेवन, तो यहाँ पे पुट करिए जीरो पॉइंट टू सेवन और ए बी है एच और बी डी क्या हो जाएगा, ये दोनों को ऐड करना होगा तो टेन प्लस एक्स, तो बी डी की जगह हो जाएगा टेन प्लस एक्स। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो जीरो पॉइंट टू सेवन से दोनों में मल्टीप्लाई करिए, तो पहले जीरो पॉइंट टू सेवन में टेन से मल्टीप्लाई करिए तो ये आ जाएगा टू पॉइंट सेवन प्लस, और जीरो पॉइंट टू सेवन में एक्स से मल्टीप्लाई करिए तो ये आ जाएगा zero point two seven x equal to H. यहाँ पे टू पॉइंट सेवन को उधर ले जाइए तो यहाँ पे हो जाएगा zero point two seven x equal to H minus two point seven. यहाँ से हमको एक्स का वैल्यू निकालना है, क्योंकि इक्वेशन वन में भी आप एक्स का वैल्यू निकालें तो यहाँ से भी एक्स का वैल्यू निकालिए। तो यहाँ पे एक्स इक्वल टू हो जाएगा एच माइनस दो पॉइंट सेवन, और ये मल्टीप्लाई में तो इधर आके डिवाइड में होगा तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट टू सेवन। इसको मान लीजिए इक्वेशन टू। अब आप देखिए इक्वेशन वन और दो को, दोनों का एल एच एस इक्वल है तो आर एच एस भी इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए फ्रॉम वन एंड टू, तो यहाँ पे हो जाएगा under root three H equal to, इधर हो जाएगा H minus two point seven upon zero point two seven. अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा तो यहाँ पे हो जाएगा root three H into zero point two seven, और यहाँ पे इसका वैल्यू पुट कर दीजिए, नहीं तो इसको पहले इस तरीके से लिखिए root three into zero point two seven into H, arrange करके आप लिख सकते हैं ना इस तरीके से। इधर हो जाएगा H minus two point seven. यहाँ पे वैल्यू पुट करिए रूट थ्री का, तो one point seven three into zero point two seven H, इधर तो रहेगा H minus two point seven. अब ये दोनों को मल्टीप्लाई करिए, तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करेगा तो ये आ जाएगा zero point four six H equal to H minus two point seven. H को इधर ला के माइनस करिए तो यहाँ पे हो जाएगा zero point four six H minus H equal to minus two point seven. तो इसको घटाइएगा तो यहाँ पे निगेटिव आएगा, यहाँ पे आ जाएगा minus zero point five four H equal to minus two point seven. ये देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो एच इक्वल टू हो जाएगा two point seven upon zero point five four. यहाँ पे देखिए डेसिमल हटाइए, तो डेसिमल हटाइएगा तो नीचे में आ जाएगा एक जीरो, और नीचे से डेसिमल हटाइए तो ऊपर में आ जाएगा दो जीरो। यहाँ एक जीरो से एक जीरो कटेगा, ट्वेंटी सेवन से ये दो बार में कटेगा, और दो से टेन को काटिए फाइव बार में, तो यहाँ पे आ जाएगा एच इक्वल टू फाइव। तो यहाँ पे एच का वैल्यू आ गया फाइव। और हमसे क्या पूछा था, ये माउंटेन का हाइट ही तो पूछा था ए बी, तो ये आ जाएगा फाइव किलोमीटर।
Example 15, a person standing on the bank of a river observe. देखिए कह रहा है कि एक आदमी है जो रिवर के किनारे पे खड़ा है और ये ऑब्जर्व करता है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए फिगर में ये एक नदी है और मान लीजिए कि आदमी यहाँ पे खड़ा है, यही ना किनारा है, एक किनारा ये है और एक किनारा ये है। तो मान लेते हैं कि आदमी यहाँ पे खड़ा है एक किनारा पे और बोला कि ऑब्जर्व करता है the angle of elevation of the top of a tree standing on the opposite bank is 60 degree. करा है कि इसी नदी के अपोजिट बैंक, तो इस बैंक के अपोजिट बैंक क्या होगा, ये वाला किनारा हो जाएगा अपोजिट। तो करा अपोजिट बैंक पे एक ट्री है, यहाँ पे मान लीजिए इस अपोजिट बैंक पे एक ट्री है, ये मान लेते हैं एक ये ट्री है, इसका नाम दे दीजिए ए बी। बोला कि इस अपोजिट बैंक के पे जो ट्री है इसके टॉप से जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो है 60 डिग्री, तो ये वाला हो जाएगा 60 डिग्री। इसके बाद देखिए करा when he moves 40 metre away from the bank, जब ये 40 मीटर बैंक से दूर जाता है, अब आदमी यहाँ पे है, मान लेते हैं ये पॉइंट है सी, अब आदमी यहाँ पे है और ये आदमी है जो 40 मीटर दूर जाएगा, तो 40 मीटर दूर किधर जाएगा, इधर या इधर, नदी में थोड़े जाएगा, इधर जाएगा ना, इधर जाएगा। तो बोल रहा है कि ही find the angle of elevation to be 30 degree, तो वो पाता है कि उसका एंगल ऑफ एलिवेशन 30 डिग्री हो जाता है। अब देखिए जब इधर ये थर्ट, ये 40 मीटर दूर गया तो एंगल ऑफ एलिवेशन 30 डिग्री, यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि एंगल ऑफ एलिवेशन क्या हो रहा है, छोटा हो रहा है ना, मतलब ये इससे इधर भागेगा तभी तो एंगल कमेगा, तो ये इधर कहीं पे चला गया, मान लीजिए ये डी पॉइंट पे चला गया और ये 40 मीटर दूर है किनारा से, तो यहाँ से जब ये ट्री को देखा तो एंगल ऑफ एलिवेशन बना 30 डिग्री। जैसे जैसे ये ट्री से दूर जाएगा इसका एंगल ऑफ एलिवेशन छोटा होते चला जाएगा, तो ये हो गया 30 डिग्री। तो बोला find the height of the tree and the width of the river. तो ट्री का हाइट बताइए, ये ए बी ट्री है इसका हाइट और नदी का विड्थ, तो नदी का विड्थ कौन है, यही ना बी सी, तो बी सी का भी विड्थ बताइए, सॉरी लेंथ बताइए। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let A B is a tree and B C is the width of the river. यहाँ पे देखिए ए बी एक पेड़ है और बी सी है जो रिवर का विड्थ है, और यहाँ पे आप लेट कर लीजिए बी सी का जो लेंथ है वो एक्स मान लेते हैं, एक्स मीटर। तो यहाँ पे हो जाएगा let B C equal to X metre. इसके बाद देखिए आप एक बार चलिए ये ट्रायंगल जिसमें 60 डिग्री का एंगल बना और एक बार इस ट्रायंगल में चलिए जिसमें 30 डिग्री का एंगल बना। तो पहले इस ट्रायंगल में चलिए ए बी सी में, तो in triangle A B C, तो ट्रायंगल ए बी सी में चलिए, यहाँ पे टेन सिक्सटी लगाइए, तो टेन सिक्सटी इक्वल टू हो जाएगा पी बाई बी, तो A B by B C हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा A B upon B C. Tan sixty का वैल्यू रूट थ्री और ए बी तो आपको निकालना ही है, तो ए बी की जगह ए बी और बी सी की जगह एक्स। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे आ जाएगा A B equal to under root three X. इसको मान लीजिए इक्वेशन 1। अब ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल में चलिए, In triangle A B D, ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल है और यहाँ पे टेन थर्टी लगाइए आप, तो टेन थर्टी इक्वल टू हो जाएगा पी बाई बी, तो ये हो जाएगा A B upon B D, तो यहाँ पे टेन थर्टी इक्वल टू हो जाएगा A B upon B D. Tan thirty का वैल्यू होता है वन अपॉन रूट थ्री और ए बी तो आपको निकालना है, तो ए बी की जगह ए बी, और यहाँ पे देखिए बी डी की जगह क्या होगा, ये है फोर्टी और ये है एक्स, तो दोनों को ऐड करिए तो ये पूरा बी डी का वैल्यू आ जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर्टी प्लस एक्स। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ए बी को यही रहने दीजिए, सिर्फ फोर्टी प्लस एक्स को वन से मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा A B equal to forty plus x upon under root three. इसको मान लीजिए इक्वेशन सेकंड। अब देखिए तो इक्वेशन वन और टू में एल एच एस दोनों का इक्वल है तो आर एच एस भी इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए फ्रॉम वन एंड टू, तो ये हो जाएगा under root three x equal to forty plus x upon under root three. Cross multiply करिए तो ये हो जाएगा three x equal to forty plus x, x को इधर ला के माइनस करिए तो ये हो जाएगा two x equal to forty, तो यहाँ से एक्स इक्वल टू हो जाएगा ट्वेंटी, एक्स का वैल्यू आ गया ट्वेंटी। और आप देखिए जो रिवर का जो विद्युत था बी सी, इसको क्या किए थे, एक्स लेट किए थे, तो यहाँ पे हो जाएगा B C equal to x let किए थे, तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू आ गया ट्वेंटी, that means river का जो विद्युत आएगा वो आ जाएगा ट्वेंटी मीटर। इसके बाद देखिए आपसे ट्री का हाइट भी पूछा है ए बी, और यहाँ पे ए बी का वैल्यू दो जगह, एक इक्वेशन वन में एक इक्वेशन टू में, तो आप किसी में भी वैल्यू पुट करिए, हम एक्स का वैल्यू इक्वेशन वन में पुट कर देते हैं। Put value of x in equation one, equation one दे रखा है A B equal to under root three x, तो यहाँ पे हो जाएगा A B equal to x का वैल्यू आएगा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी इंटू रूट थ्री ये आ जाएगा ट्वेंटी अंडर रूट थ्री। चाहिए तो आप इतना भी छोड़ सकते हैं या फिर रूट थ्री का वैल्यू भी पुट कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा twenty into one point seven three two, इसको मल्टीप्लाई करिए तो ये आ जाएगा thirty four point six four metre. Example sixteen, an aeroplane at an altitude of twelve hundred metre. करा एक एरोप्लेन है जो बारह सौ मीटर के ऊंचाई पे है। जैसे देखिए यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे एरोप्लेन है और इसका ग्राउंड से जो हाइट है वो है ट्वेल्व हंड्रेड मीटर। ये मान लीजिए ए है और यहाँ पे बी है। एरोप्लेन है जो ए पॉइंट पे है या फिर ए, ए को ही एरोप्लेन मान लीजिए, और इसका हाइट दे रखा है ट्वेल्व हंड्रेड मीटर। इसके बाद बोल रहा है find that two ships are sailing towards it in the same direction. ये एरोप्लेन यहाँ पे है और यहाँ से ये देखता है कि दो शिप है जो इसके तरफ आ रहा है और दोनों शिप है जो सेम डायरेक्शन में है, या तो दोनों शिप इस तरीके इस तरफ होगा या फिर दोनों शिप इस तरफ होगा, मतलब दोनों सेम डायरेक्शन में, या तो दोनों इधर आएगा या तो दोनों इधर आएगा। मान लीजिए कि दोनों शिप इस डायरेक्शन में है, यहाँ पे इस तरफ, इसके बाद बोला है कि the angle of depression of the ship are observed from the aeroplane are 60 degree and 30 degree respectively. करा दोनों शिप का जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है वो है 60 डिग्री और 30 डिग्री। तो जैसे मान लीजिए एक शिप यहाँ पे है और एक शिप यहाँ पे है, ये नीचे हो जाएगा वाटर, और यहाँ पे दो शिप है, यहाँ पे एक है सी और एक है डी। और यहाँ जहाज से कोई व्यक्ति इस शिप को देख रहा है तभी तो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है। तो जैसे अगर जहाज से कोई व्यक्ति इधर देखेगा इस तरफ, तो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगा इस तरीके से, और इस शिप को देखेगा तो यहाँ पे लाइन ऑफ साइट बनेगा, एक ये बन जाएगा और एक ये बन जाएगा। और हॉरिजॉन्टल लाइन और लाइन ऑफ साइट के बीच जो एंगल बनता है इसी को तो बोलते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन। तो एक दे रखा है 60 और एक दे रखा है 30। तो यहाँ पे देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन, ये लाइन ऑफ साइट, ये हो गया छोटा वाला एंगल तो ये हो जाएगा 30, और ये हॉरिजॉन्टल लाइन और ये लाइन ऑफ साइट तो ये हो जाएगा बड़ा एंगल, तो ये हो जाएगा 60 डिग्री। अब यहाँ पे देखिए बाय अल्टरनेट एंगल से ये है 30 तो ये भी हो जाएगा 30 डिग्री, और ये है 60 तो ये भी हो जाएगा 60 डिग्री। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let an aeroplane is flying at a at a point A which 1200 metre high. देखिए मान लीजिए कि एक एरोप्लेन है जो पॉइंट ए पे उड़ रहा है और ये पॉइंट ए का जो ग्राउंड से हाइट है वो है 1200 metre, and distance between two ship is C D, और ये दोनों शिप के बीच का जो डिस्टेंस है वो है सी डी। यहाँ पे आप लेट कर लीजिए कि ये दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो है एक्स मीटर। यहाँ पे हो जाएगा let C D equal to X metre. अब यहाँ पे देखिए एक बार आपको चलना होगा इस ट्रायंगल में जिसमें एंगल 60 डिग्री बढ़ रहा, और एक बार ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल जिसमें एंगल 30 डिग्री बढ़ रहा, तो दोनों में बारी बारी से चलिए। तो पहले चलिए ट्रायंगल ए बी सी में, इन ट्रायंगल ए बी सी, तो ट्रायंगल ए बी सी में चलिए, तो यहाँ से टेन सिक्सटी लगाइए, तो ये हो जाएगा tan sixty equal to P upon B, तो पी हो जाएगा ए बी और बी हो जाएगा बी सी, तो A B upon B C. Tan sixty का value root three, A B का वैल्यू दे रखा है 1200 और बी सी के जगह बी सी। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए या फिर काट छाट करिए, जैसे ये हो जाएगा root three equal to twelve hundred को थ्री के टर्म में कैसे लिखिएगा, four hundred into three upon B C. ये देखिए रूट थ्री से थ्री कटेगा रूट थ्री बार में, अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो यहाँ से हो जाएगा B C equal to four hundred root three. इसके बाद ये बड़ा वाला ट्रायंगल में चलिए, ट्रायंगल ए डी बी में, इन ट्रायंगल ए डी बी, अब यहाँ से टेन थर्टी लगाइए, तो ये हो जाएगा tan thirty equal to A B upon, यहाँ पे बेस क्या होगा, जब 30 डिग्री ले रहे हैं तो बेस ये पूरा हो जाएगा बी डी, तो ये हो जाएगा A B upon B D.
टेन थर्टी का value one upon under root three, A B का वैल्यू दे रखा है ट्वेल्व हंड्रेड और बी डी, यहाँ पे देखिए बी डी को क्या लिखिएगा, ये दोनों को ऐड करेगा तभी ना बी डी आएगा। और यहाँ पे देखिए बी सी का वैल्यू अभी आप लाए थे फोर हंड्रेड रूट थ्री, तो यहाँ पे बी सी का वैल्यू आ गया है फोर हंड्रेड रूट थ्री, यही आया है। तो अब देखिए बी डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये दोनों को ऐड करेगा तो पूरा बी डी मिल जाएगा, that means x plus four hundred root three. यहाँ पे पुट कर सकते हैं बी सी, ये बी डी की जगह x plus four hundred under root three. अब यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये हो जाएगा twelve hundred root three equal to x plus four hundred root three. अब यहाँ पे रूट थ्री वाला को एक तरफ लाइए तो यहाँ पे हो जाएगा x equal to four hundred root three को इधर ला के माइनस करिए तो twelve hundred root three minus four hundred root three, तो ये आ जाएगा एट हंड्रेड रूट थ्री। तो यहाँ से हो जाएगा x equal to eight hundred और रूट थ्री का value one point seven three two, तो यहाँ से हो जाएगा x equal to one three eight five point six. और यहाँ पे डिस्टेंस बिटवीन टू शिप यही ना था सी डी, और सी डी को आप एक्स सेलेक्ट किए थे तो यहाँ पे हो जाएगा so C D equal to x equal to one three eight five point six metre. Example 17, an aeroplane at an altitude of 200 meter observe the angle of depression of opposite points on the two banks of a river to be 45 degree and 60 degree. देखिए कह रहा है कि एक एरोप्लेन है जो 200 मीटर के अल्टीट्यूड पे है। जैसे मान लीजिए ये नदी है, ठीक है, और इससे ऊपर ये 200 मीटर के अल्टीट्यूड पे कोई एरोप्लेन है। यहाँ पे मान लेते हैं ए और यहाँ पे मान लेते हैं बी, और इसका अल्टीट्यूड दे रखा है 200 मीटर। बोला कि ये एरोप्लेन ऑब्जर्व किया अपोजिट बैंक का, यहाँ पे देखिए दो अपोजिट बैंक, एक इधर हो जाएगा ये वाला बैंक और एक ये हो जाएगा ये वाला बैंक। जब ये नदी है तो इसका दो किनारा होगा ना, एक ये किनारा एक ये किनारा, मान लेते हैं एक सी है और एक डी है। तो यहाँ से एरोप्लेन से ऑब्जर्व किया दोनों बैंक का, तो इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन एक है 45 डिग्री और एक है 60 डिग्री। तो यहाँ पे देखिए जैसे एरोप्लेन से अगर आप सीधे देखिएगा तो इस तरीके से हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगा, और इधर देखिएगा तो इधर हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगा, और बैंक को देखिएगा ये किनारा को तो एक ये लाइन ऑफ स्लाइट बनेगा, और इधर देखिएगा तो एक ये लाइन ऑफ स्लाइट बनेगा। और यहाँ पे जो एंगल ऑफ डिप्रेशन दे रखा है एक 45 और एक 60 डिग्री, तो मान लीजिए ये है 45 डिग्री और ये है 60 डिग्री। तो कह रहा find the width of the river, तो रिवर का विड्थ होता है, तो रिवर यही ना था सी डी, डेट मीन्स आपको सी डी निकालना है। रिवर का विड्थ क्या होगा, यही सी डी, तो आपको यहाँ पे सी डी निकालना है। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, लेट ए बी इज, यहाँ पे देखिए गलत हो गया, सी डी होगा यहाँ पे, यहाँ पे लेट कर लीजिए, let C D is a river and an aeroplane at a point A which is an altitude of 200 metre. और ए पॉइंट पे कोई एरोप्लेन है जो 200 मीटर के अल्टीट्यूड पे है, तो यहाँ से हमको निकालना है सी डी का लेंथ। तो आप क्या करिए, यहाँ पे पहले देखिए ये है 45 डिग्री, तो अल्टरनेट एंगल से ये भी हो जाएगा 45 डिग्री, और ये है 60, तो अल्टरनेट एंगल से ये भी हो जाएगा 60 डिग्री। यहाँ पे आपको सी डी निकालना है ना, तो आप क्या करिए कि एक बार इस ट्रायंगल में चलिए और ये बी सी का लेंथ निकाल लीजिए, और एक बार इस ट्रायंगल में चलिए और बी डी का लेंथ निकाल लीजिए, फिर दोनों को ऐड कर दीजिए तो सी डी का लेंथ आ जाएगा। तो बारी बारी से दोनों ट्रायंगल में चलिए, तो यहाँ पे चलिए in triangle A B C, सबसे पहले इस ट्रायंगल में चलिए ए बी सी में, तो यहाँ से टेन फोर्टी फाइव लगाइए तो ये हो जाएगा A B upon B C, P by B. तो यहाँ से लगाइए टेन फोर्टी फाइव, तो ये हो जाएगा A B upon B C. Tan forty five का वैल्यू वन, ए बी का वैल्यू दे रखा है टू हंड्रेड, ये वाला डिस्टेंस कितना टू हंड्रेड है, और बी सी तो आपको निकालना ही है। तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा B C equal to two hundred metre. इसके बाद इस ट्रायंगल में चलिए, in triangle A B D, अब ए बी डी में भी टेन सिक्सटी डिग्री लगाइए, तो टेन सिक्सटी लगाइएगा तो ये हो जाएगा A B upon B D, तो यहाँ पे लगाइए टेन सिक्सटी, तो पी बाई बी, तो ये हो जाएगा A B upon B D. Tan sixty का वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा under root three, A B का वैल्यू टू हंड्रेड और बी डी तो आपको निकालना ही है। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये आप क्या करिए कि बी डी को इधर ले आइए और रूट थ्री को इधर भेज दीजिए, तो यहाँ पे हो जाएगा B D equal to two hundred upon root three. इसको एक्सचेंज कर दिए, बी डी को यहाँ पे रूट थ्री को यहाँ पे, तो बी डी का वैल्यू आ गया two hundred upon under root three metre. आपको निकालना है सी डी, तो सी डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, सी डी इक्वल टू हो जाएगा बी सी और प्लस बी डी, तो यहाँ पे हो जाएगा B C plus B D. अब यहाँ पे दोनों को ऐड करिए तो बी सी का वैल्यू है टू हंड्रेड और बी डी का वैल्यू है two hundred upon under root three. यहाँ से आप टू हंड्रेड कॉमन ले लीजिए, तो टू हंड्रेड कॉमन लीजिएगा तो यहाँ पे बचेगा वन और यहाँ पे बचेगा one upon under root three, यही हो जाएगा distance. Example eighteen, two pillars of equal height are on the either side of a road which is hundred metre wide. करा कि दो पिलर है, दोनों का लेंथ, दोनों का हाइट इक्वल है, और दोनों है जो रोड के आइदर साइड, आइदर साइड का मतलब एक इस तरफ और एक उस तरफ है, और रोड का वाइड दे रखा हंड्रेड मीटर। जैसे यहाँ पे देखिए, ये मान लेते हैं बी डी एक रोड है और इसका जो वाइड है वो दे रखा हंड्रेड मीटर, और बोला कि रोड के दोनों तरफ दो पिलर है, तो एक हो जाएगा इस तरफ और एक हो जाएगा इस तरफ, और दोनों पिलर का जो हाइट है वो इक्वल है। तो यहाँ पे मान लीजिए ये है ए बी और ये है सी डी।
इसके बाद देखिए करा the angle of elevation of the top of the pillar are 60 degree and 30 degree at a point on the road between the pillar. करा कि दोनों पिलर के बीच में जो रोड है, इस रोड के किसी एक पॉइंट से पिलर के टॉप का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो है 30 डिग्री और 60 डिग्री। तो यहाँ पे देखिए जो पॉइंट होगा दोनों पिलर के बीच में वो बीचों बीच में तो रहेगा नहीं, क्योंकि बीचों बीच में अगर पॉइंट रहता तो दोनों एंगल 45 45 डिग्री बनता। यहाँ पे एक 60 बन रहा और एक 30 बन रहा, that means ये तो पॉइंट या तो यहाँ पे होगा नहीं तो या तो पॉइंट यहाँ पे होगा, बीच में तो होगा नहीं, या तो इस तरफ, मतलब बीच में आपको नहीं लेना, बीच से या तो इधर ले लीजिए या तो इधर ले लीजिए। और अगर आप बीच में भी लीजिएगा तब भी आंसर आपको सेम ही आएगा, बट आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि जब एंगल डिफरेंट डिफरेंट बना तो ये पॉइंट बीचों बीच में रहेगा नहीं, या तो बीच से या तो इधर रहेगा या तो इधर रहेगा, तब किधर भी ले लीजिए। जैसे यहाँ पे हम पॉइंट ले लिए हैं और इस पॉइंट से पिलर के टॉप का ये हो गया एक एंगल ऑफ एलिवेशन और इधर टॉप का ये हो गया एंगल ऑफ एलिवेशन, एक ये वाला और एक ये वाला। ये मान लेते हैं ये पॉइंट है ई और यहाँ पे एंगल ऑफ एलिवेशन 60 और 30 था। तो देखिए जो एंगल पिलर से नज़दीक रहेगा वो बड़ा और जो एंगल पिलर से दूर रहेगा वो छोटा। तो यहाँ पे देख रहे हैं ये जो एंगल है वो इसके नज़दीक है तो ये हो जाएगा 60 और ये एंगल पिलर से क्या दूर है तो ये हो जाएगा 30 डिग्री। इस तरीके से आप सोच सकते हैं। तो बोल रहा है कि find the position of the point between the pillar and height of the each pillar. तो कह रहा है कि पोजीशन ऑफ पॉइंट बताइए, मतलब जो पॉइंट है वो पिलर से कितना कितना दूर है दोनों तरफ से, और दोनों पिलर का हाइट भी बताना है। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let A B and C D are two equal pillar. A B और सी डी है जो दोनों इक्वल पिलर है। और यहाँ पे आप क्या करिए कि बी ई को एक्स लेट कर लीजिए, एक्स मीटर। तो जब ये एक्स है और पूरा 100 है तो यहाँ पे डी ई कितना हो जाएगा, 100 में से एक्स को माइनस करिए तो ये हो जाएगा 100 माइनस एक्स मीटर। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let B E equal to X metre, so D E का लेंथ हो जाएगा 100 माइनस एक्स मीटर। इस तरीके से। अब देखिए आप एक बार इस ट्रायंगल में चलिए और एक बार इस ट्रायंगल में चलिए। तो यहाँ से चलिए ट्रायंगल ए बी ई में, इन ट्रायंगल ए बी ई यहाँ पे आपको ए बी निकालना है ना, दोनों पिलर का हाइट निकालना है, तो आप यहाँ पे लगाइए टेन सिक्सटी डिग्री, तो A B by B E हो जाएगा। तो यहाँ लगाइए टेन सिक्सटी, तो ये हो जाएगा A B upon B E. अब देखिए टेन सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है, अंडर रूट थ्री, और ए बी तो आपको निकालना है, तो ए बी की जगह ए बी और बी ई की जगह एक्स। तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ए बी इक्वल टू हो जाएगा अंडर रूट थ्री एक्स। इसको मान लेते हैं इक्वेशन वन। इसके बाद इस ट्रायंगल में चलिए, ट्रायंगल सी डी ई में, In triangle C D E, और यहाँ पे भी टेन थर्टी डिग्री लगाइए क्योंकि आपको यही हाइट तो निकालना है पिलर का, तो यहाँ से लगाइए टेन थर्टी, तो ये हो जाएगा C D upon D E, यही होगा ना, टेन थर्टी लगाइएगा तो ये हो जाएगा परपेंडिकुलर है, ये हो जाएगा बेस, तो यहाँ पे हो जाएगा C D upon D, tan thirty का value one upon under root three, C D आपको निकालना है और डी ई, डी ई का वैल्यू है हंड्रेड माइनस एक्स। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा C D equal to hundred minus x को यहाँ पे लाइए तो ये हो जाएगा hundred minus x upon under root three. अब देखिए क्या ए बी और सी डी आपस में इक्वल है, यहाँ पे बोला था ना कि दोनों पिलर है जो इक्वल हाइट है दोनों का, तो ए बी और सी डी आपस में इक्वल है। यहाँ पे चूंकि ए बी और सी डी आपस में इक्वल है तो सी डी की जगह ए बी पुट कर दीजिए, तो यहाँ पे ए बी इक्वल टू हो जाएगा hundred minus x upon under root three. इसको मान लेते हैं इक्वेशन सेकंड। अब देखिए इक्वेशन वन और टू को दोनों का एल एच एस इक्वल हो गया तो आर एस एस भी इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए फ्रॉम वन एंड टू से, तो यहाँ पे हो जाएगा under root three x equal to hundred minus x upon under root three. Cross multiply करिए तो ये हो जाएगा root three x into root three, तो ये हो जाएगा three x equal to hundred minus x. X को इधर लाइए तो ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा four x equal to hundred. तो यहाँ पे फोर से कटेगा ट्वेंटी फाइव बार में, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे देखिए हमसे पूछा था ये जो बीच में जो पॉइंट है उसका डिस्टेंस बताइए पिलर से, यानी बी ई और डी, ये दोनों का वैल्यू पूछा है। तो यहाँ पे पहले इसका वैल्यू निकाल लीजिए, तो बी ई, बी ई का वैल्यू क्या था, एक्स था, और एक्स का वैल्यू आया ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी मीटर। और एक पूछा था डी ई, और डी ई का वैल्यू है हंड्रेड माइनस एक्स, तो ये हो जाएगा हंड्रेड माइनस ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा सेवेंटी फाइव मीटर। तो ये हो गया दोनों पॉइंट का डिस्टेंस पिलर से, एक पॉइंट है जो 25 मीटर पे है और एक पॉइंट है जो 75 मीटर पे है। इसके बाद हमसे पूछा था पिलर का हाइट यानी ए बी और सी डी का। तो यहाँ से देखिए ए बी का वैल्यू इक्वेशन वन में भी है और टू में भी है, तो आप एक्स का वैल्यू या तो वन में पुट करिए या तो टू में पुट करिए। हम यहाँ पे इक्वेशन वन में पुट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए put value of x in equation one, तो यहाँ पे देखिए इक्वेशन वन था A B equal to under root three x, तो यहाँ पे हो जाएगा A B equal to x का वैल्यू आया ट्वेंटी फाइव, तो twenty five into root three, तो ट्वेंटी फाइव रूट थ्री, तो यही हो जाएगा height of pillar twenty five root three metre. यहाँ पे आप चाहिए तो रूट थ्री का वैल्यू भी पुट कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा twenty five into one point seven three, और यहाँ पे जब इसको मल्टीप्लाई करिएगा तो ये आ जाएगा forty three point three metre.
Example 19, as observed from the top of a lighthouse 100 metre above the sea level. करा कि लाइट हाउस के टॉप से, जो कि सी लेवल से 100 मीटर हाई है, वहीं से ऑब्जर्व किया गया है। तो सबसे पहले एक लाइट हाउस बनाइए। यहाँ पे जैसे मान लीजिए ये सी है इस तरीके से, और सी लेवल जो ऊपर वाला जो लेवल होता है ना, इसी को बोला जाता है सी लेवल, और इसमें एक लाइट हाउस है, तो इस तरीके से लाइट हाउस होगा कुछ। अब बोला कि सी लेवल से, तो यहाँ पे हो गया सी लेवल ये वाला, और इस लेवल से जो लाइट हाउस का जो हाइट है वो है 100 मीटर। मान लीजिए ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, तो ये जो लाइट हाउस का जो हाइट दे रखा है ये दे रखा है 100 मीटर, ये इस लेवल से, ठीक है। इसके बाद बोला है the angle of depression of a ship directly towards it changes from 30 degree to 45 degree. करा कि यहाँ लाइट हाउस के टॉप से ऑब्जर्व किया गया कि एक शिप है जो इसके तरफ आ रहा है और इसका जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है वो चेंज हो जाता है 30 डिग्री टू 45 डिग्री। तो जैसे देखिए, मान लीजिए यहाँ पे कोई आदमी होगा और नीचे शिप आ रहा है, इसको देख रहा होगा, तो मान लीजिए शिप पहले यहाँ पे था और कुछ देर के बाद शिप यहाँ पे आ गया और यहाँ से आदमी शिप को देख रहा है, तो एंगल ऑफ डिप्रेशन बढ़ा, तो जब आदमी सामने देखेगा तो ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगा इस तरीके से, और शिप को देखेगा तो ये लाइन ऑफ साइट बनेगा इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे एंगल था जो 30 डिग्री से हो गया था 45 डिग्री, यानी पहले जो एंगल बना था ये बना था 30 डिग्री, यानी शिप यहाँ पे कहीं पे होगा, फिर एंगल चेंज होकर हो गया 45 डिग्री, तो ये बड़ा वाला एंगल हो जाएगा 45 डिग्री, यानी शिप यहाँ पे पहुँच गया। यहाँ पे मान लेते हैं ये पॉइंट है सी और ये पॉइंट है डी, तो पहले शिप था डी पॉइंट पे और फिर आ गया सी पॉइंट पे, तभी ना पहले डी पॉइंट पे था तो एंगल बना था ठीक 30 डिग्री, और जैसे यहाँ से इस पॉइंट पे आया तो एंगल चेंज हो गया 45 डिग्री। तो बोल रहा है कि determine the distance travelled by ship during the period of observation. तो इस ऑब्जर्वेशन पीरियड के दौरान शिप कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, तो इस ऑब्जर्वेशन पीरियड के दौरान शिप यहाँ से यहाँ तक यही वाला डिस्टेंस ट्रेवल किया है ना, that means हमसे पूछ रहा है सी डी। यहाँ पे लेट कर लीजिए, let A B is a lighthouse which is 100 metre high. A B एक लाइट हाउस है जिसका हाइट है 100 मीटर। यहाँ पे फिगर में देखिए ये है 30 डिग्री, तो ये भी बाई अल्टरनेट एंगल 30 डिग्री हो जाएगा, और ये पूरा बड़ा वाला है 45 डिग्री, तो ये भी अल्टरनेट एंगल से ये भी हो जाएगा 45 डिग्री। यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे दोनों शिप के बीच का डिस्टेंस पूछा है, जो शिप डिस्टेंस ट्रेवल किया है, तो यहाँ से सी डी हमसे पूछा है, मान लेते हैं ये वाला डिस्टेंस है एक्स मीटर, तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let C D equal to X metre. अब देखिए एक और आप चलिए ट्रायंगल ए बी सी में जिसमें 45 डिग्री बढ़ा, और एक और चलिए ट्रायंगल ए बी डी में जिसमें 30 डिग्री बढ़ा, तो दोनों ट्रायंगल में बारी बारी से चलिए। तो पहले चलिए ट्रायंगल ए बी सी में, तो जब ए बी सी में चलेगा तो यहाँ पे लगाइए टेन फोर्टी फाइव डिग्री, तो यहाँ से हो जाएगा tan forty five equal to P upon B, तो यहाँ पे हो जाएगा A B upon B C, तो tan forty five equal to होगा A B upon B C, तो ये यहाँ पे आ जाएगा वन और ए बी का वैल्यू है हंड्रेड और बी सी की जगह बी सी। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ से आ जाएगा B C equal to hundred, यानी ये वाला लेंथ आ गया हंड्रेड मीटर। अब पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल में चलिए, in triangle A B D, ये पूरा बड़ा वाला ए बी डी, तो यहाँ पे थर्टी डिग्री बढ़ा तो यहाँ पे टेन थर्टी लगाइए, तो tan thirty P by B, तो यहाँ पे हो जाएगा पी ए बी और बी कौन हो जाएगा ये बी डी, तो यहाँ पे हो जाएगा A B upon B D. Tan thirty का value one upon under root three और ए बी का वैल्यू हंड्रेड, और यहाँ पे देखिए बी डी का वैल्यू, तो बी डी ये पूरा है ना, तो पूरा कब आएगा जब ये दोनों को आप ऐड करिएगा, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस हंड्रेड, तो यहाँ पे आ गया एक्स प्लस हंड्रेड। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा x plus hundred equal to यहाँ पे hundred into root three, hundred root three, hundred को उधर ले जाके माइनस करिए तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा hundred under root three minus hundred, और यहाँ पे एक्स इक्वल टू हो जाएगा हंड्रेड कॉमन ले लीजिए तो यहाँ पे आ जाएगा under root three minus one, तो एक्स का वैल्यू इतना आ गया। और हमसे पूछा था कि शिप कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया था, तो शिप यही डिस्टेंस ट्रेवल किया था सी डी, और इसको आप लेट किए थे एक्स, तो यहाँ पे सी डी इक्वल टू था एक्स और एक्स का वैल्यू आ गया hundred into root three minus one, यानी शिप है जो इतना मीटर डिस्टेंस ट्रेवल किया।